प्रापस एक बार हमारे पास है यह Vivo T2 Pro 5G एस फोन में भाई काफी खतरनाक सा प्रसेसर है प्लस इसमें ना जो फ्लाइश है वो नॉर्मल सा ने कुछ यूनिक सा किया है इनोंने इसके साथ और मेरा फेवरिक फीचर इसमें है वो है कर डिस्प्लेइ इस वाले प्लाइश यह आ जाता है अपने वास अपना फोन और यह वाला वाई चंकीला कलर डून गोल्ड कलरे नया वाला इनका दिखने में का खतरनाक दिख रहा है लिटरी एंग जो मैंने बूला था देखो आपको यह फ्लैश पी ओरा लाइट है इनका काफी खतरना के और सची बताव वह हा जाता है और गाईज 66 वाट का फ्लैश चारजर टैप-C केबल आ जाता है साथ में और आपिस्टी सिम इजेक्टर टूल अगर सिम कार्ड की बात करो तो यह एक डूल सिम वाला स्मार्टफोन है निचे से इसका स्पीकर दें टैप-C का पॉर्ट प्लस माइक भी आता है लोग और लाइट पुलते है और अनेस्टी बोलू और अनेस्टी बोलू जो नॉर्मली वीडियो में वाईगे रिंग लाइट यूज होती ना उसके जैसा ही है कैस देखो अब भी मैंने सारी लाइट्स आफ कर लिये और अब लोग अब भी देखते ओर लाइट कितनी आती वाई खतर ना का रही है और लाइट इसका एक फोटो भी में निकाल के देख सबता हूं सब्सक्राइट से जो फोटो आया ना पूरे अंदेरे में निकाला है सही आया है नॉर्मली भी निकालेंगे पोट्रेट सही आएग और इससे इसका जो मैन कैमरा वो है 64MP का एंड जो जो लाइटिंग है सब्जेक्ट पर वो काफी यूनिफार्म आ सके कैज अभी मैं सेल्फी कामरा से फोटो लेकर देखता हूं फोटो आया तो काफी खतरना के इवन भाई मेरे छोटोटे बाल वेगरा दिख रहे है छोटोटो में पिंपल्स वेगरा दिख रहे है काफी जूम कर सकतें हमलत 64MP का केमरा इसका और भी सब्जेक्ट से अफने वास फोटो निकारने के लिए क्या आप इन दोनों को जानते हो नीचे कमेंट मैं बता ना इसका एक फोटो निकालते है इसक रोग फोटो निकालते खतरना क्वाल बाल ये TM escola kसा शावxx है मुझे काफी प बाइटनेस का एरिया इसमें आ जाता है इतना ब्राइट है कि आपकी आखे बंध होने लगती है कि अंदर से ही आ रहा है और मैं चर रहा हो अभी नॉर्मली तो इससे आपको इसका स्टैबिलाइशन समझ जाए औरा लाइट के साथ मैंने एक पोट्रेट में अपना फोटो निकाला है यह भी काफे ज़्यादा डिटेल्ड एच डिटेक्शन रहेगरा सही से आ रहा है सब्सक्राइब का मोड भी आ जाता है तो आप एकदम ही डीटेल्ड वाला शॉट चाहते हो वह भी इसमें अराम से ले सकते हो इसमें काफी ज्यादा डीटेल्स आपको देखने मिल जाए वीड़ो फिल्टर काना इसमें एक ऑप्शन आ जाता है तो हम लोग कोई भी आपको फोन काफी चाहता स्टेडी रखना बढ़ता है तो अब गेमिंग के लिए इसमें काफी अच्छे अच्छे फीचर से फार इसमें यहां पर आप देख सकते हो मोड अमलोग चेंज कर सकते हैं बूस्ट मोड पर लिखे गए तो CPU अगर अच्छे से काम करें तो जादा बाट थोड़ा चार्जिंग आपका बैक्टरी जादा जाएगा दस या बाकी भी चीजे कस्टम आप चीजे लगा सकते हैं मोशन कंट्रोल कॉल्स लिजेट करने का ऑप्शन है यह ज़्यादे कि कोई भी कॉल करेंगा है हटो मेरे को बात ही नहीं करनी गेम करेंगे हम लोग से अगर एक्डम एक्स्ट्रीम पर खिलना आपको तो स्मूध पर भी चल सकता है इस काफी जादा खतरनाक स्मूध आ रहा है इसमें गेम प्ले दस इसमें थीके लिक्विड कूलिंग आ जाती है जिसके वाद सेना टेंप्रेटर्स भी सही सही रहता है कि आरान से माल रहा दोस्तों मैं सब का इसमें एक मोशन गड़र का फीचर आता है गेमिंग के लिए खतरनाक सा अच्छा खतरनाक चीज़े आपको दिखा दाओ पर एक्जामपल अभी मैंने इसको अन कर लिया तो टिल्ट लेफ्ट के लिए मैं लगा देता हूँ एक टिल् सिद्धा फाइरिंग वाला ठीक है तिल्ट राइट वाला कर लिया मैंने सपोर्ट जूम वाला रेस लेफ्ट वाला मैंने यहां पर खतरनाक से मोशन कंट्रोल सेट कर लिया अभी फॉर एक्जामपल अगर मैंने ऐसा किया तो यह बेटना चीज़े बेटना चीज़े है यह 2200Hz का राइख खतरनाक बात ही है क्योंकि इसका जो रिफ्रेश्ट रेटना वह 120Hz का है इसका जो प्रोसेसर आता है वह काफी जाधा खतरनाक सा डामेश्टी 7200 आता है जो कि 4 नैनोमेटर का है डाइस लेटरली इसका अंटुट का स्कोर आता है 720,000 प्लस और हीटिंग भी इसका ये डिस्प्लेई यह 6.78 इंच का आमोलेड डिस्प्लेई आता है काफी खतरनाक ब्राइट कलर से इसके और अभी इसमें 120Hz का अप्च्छन आ रहा है स्मार्ट स्विच पर अभी और अगर मैं फुल 120Hz पर लेकर जाओ भाई सहाब क्या स्मूधने से लिटरली वोलता ह या क्या मजा आ आहा है ऐसे से करने में इसी 100% सिनेमा ग्रेट पी 3 कलर गामेट के साहथ मतलब कलर क्लर कॉईंटी कलर की जो एकुरसी वह वह काफी खतरना क्वाली है और जो नॉर्मल ब्राइटने से वह थाउजर्ड टक जा सकती है और जो पीक ब्राइटने से एकड़ में वह 1300 निट्स तक जाती है ऐसे स्क्रीन पर तो जिसके वीडियों देखने चाहिए वह मैं मेरे वीडियों देखो यार इसलिए लाइक भी देखते जाओ इसका न्यू 3D ग्लास डिजाइन आता है काफी अल्ट्रा स्लिम बना देता है फोन को प्लस इसके जो बैजर से वह काफी कि जाना ही नेरो है कि वाइस अब स्पीकर तो इसमें सिंगल स्पीकर यह लेकिन जो आउडियो की क्वाइट है वो हाय रिजॉलिशन आउडियोस में सुनने को मिल जाता है इतना स्लिम होके भी इसमें बैक रहती है 4600 mAh की प्लस यह वाला वेरियंट मेरे पास ही वह है 8GB RAM क 256 स्टोरेज के साथ इसके डिजाइन से वाही मुझे प्यारी हो गया क्या बढ़िया दिख रहा है यह जो ग्लास है यह फ्लियोराइट एजी ग्लास जो एक्चुली टच करने में स्मूध है लेकि फील आ जाता है कि यह ग्लास जैसा है एंड ट्रांस्परेंट यह यह वीव आपको कैसा लगा है यह फोन नीचे कमेंट सेक्शन में बताना थैंको सो मच फ़र वाचिंग बाई